साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। तो जैसा कि हमने जेनेटिक डिसऑर्डर को स्टार्ट किया था और यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में मिलेंगे, तो अभी तक आपने दोनों लेक्चर्स को देख लिया होगा। तो अब हम यहाँ पे कुछ सिंड्रोम की तरफ आगे बढ़ेंगे जिसको हम डिटेल में समझेंगे। यहाँ पे आपके तीन चार सिंड्रोम जो कि आप जानते हैं, Down syndrome, Klinefelter, Turner syndrome, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं। और या मैं यूँ कहूँ कि अगर आप क्लास ट्वेल्थ के बाद से कोई भी Biology का आप एग्जाम देते हैं, चाहे वो आप JRF का दीजिए, चाहे आप एमएससी एंट्रेंस का दीजिए, मतलब मुझे नहीं लगता है कि कोई एक ऐसा पेपर बनता है जहाँ पे सिंड्रोम के क्वेश्चंस नहीं आते हैं। ठीक है, तो एक ना एक क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा, तो इसको बहुत ही अच्छे से समझ लीजिए और पर्टिकुलर आपके नेक्स्ट एग्जाम में भी ये बहुत ही काम आने वाला है। तो जैसा कि अब यहाँ पे हम जो चर्चा करने वाले हैं वो हम Down syndrome के बारे में बात करेंगे। बाकी डिजीज और सिंड्रोम डिसऑर्डर, इसमें मैंने आपको ऑलरेडी आपको एक मिल जाएगा मेरा वीडियो जहाँ पे मैंने इस तीनों टर्मिनोलॉजी में मैंने डिफरेंशिएट किया है। हालांकि अगर आप इसको यहाँ पे एक मतलब मैं समझाना चाहूँ तो जैसे सिंड्रोम जो होता है ये आप कह सकते हैं ग्रुप ऑफ द डिजीज. ठीक है, सिंड्रोम वर्ड ही वहीं से आता है कि जब आपको बहुत सारी डिजीज हो जाए या डिसऑर्डर्स हो जाए, ठीक है, किसी एक पर्टिकुलर चीज यहाँ पे नहीं होता है, यहाँ पे ग्रुप ऑफ द डिजीज जब में होता है तब इसको हम क्या कहते हैं, सिंड्रोम बोलते हैं। तो यहाँ पर जो हमें समझने वाले हैं वो यहाँ पे Down syndrome है, तो उसको बहुत ही ध्यान से समझते जाइएगा। ये आपका क्या है, जेनेटिक डिसऑर्डर है in the presence of an additional copy of the chromosome number 21। यानी कि यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है जो पहला क्वेश्चन यहीं पे ड्राइव होता है कि Down syndrome में क्या होता है, तो आपके नंबर ऑफ द क्रोमोसोम जो होता है, जैसे आपने पता है कि आपको स्पीसीज टू स्पीसीज जो होते हैं क्रोमोसोम के नंबर क्या होते हैं वो कांस्टेंट रहते हैं, मतलब फिक्स रहते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलता है कि एक पर्टिकुलर क्रोमोसोम नंबर है जो कि आपका 21वां क्रोमोसोम है। आपको पता है ना कि हमारे अगर हम ह्यूमन की बात करते हैं तो हमारे पास 46 क्रोमोसोम है, ठीक है, पेयर्ड में होते हैं, यही तो, यही तो कहानी होती है। तो यानी कि जो आपका 21वां क्रोमोसोम नंबर है वो क्या होता है कि वो आपका ज्यादा मात्रा में आ गया, एडिशनल कॉपी है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, ट्राइसोमी बोलते हैं, क्योंकि हमने इसके पिछले लेक्चर में ये वर्ड को, टर्मिनोलॉजी को समझा था, ट्राइसोमी, मोनोसोमी, नलीसोमी, ये डिफरेंट डिफरेंट चीजें होती है। तो यहाँ पर क्या होता है, जब टू एन मतलब प्लस वन की कंडीशन आती है तो हम इसको क्या कहते हैं, ट्राइसोमी कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर क्या होता है कि आपको बस इतना याद रखना है कि ये जो क्रोमोसोम नंबर है ये कौन सा क्रोमोसोम है, तो हम क्या कहेंगे, ये क्रोमोसोम नंबर 21 है। इसके बाद अगर हम इसके हिस्टोरिकल, सॉरी, हिस्टोरिकल इवेंट की तरफ अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इस पर्टिकुलर डिजीज को सबसे पहला जो डिस्क्राइब किया है वो, अ, डाउन ये साइंटिस्ट थे, इसी वजह से इस पर्टिकुलर डिजीज का नाम क्या है, Down syndrome है, जो कि 1866 में इसको इन्होंने सबसे पहले डिस्क्राइब किया था। अब यहाँ पर जो आपको जिस व्यक्ति में डिजीज होती है वहां पे आपको क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलेंगे, क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो जो आपका अफेक्टेड इंडिविजुअल होता है वहां पे short, uh, short statured with small round head, furrowed tongue and partially open mouth होता है। हालांकि ये फिगर के फॉर्म में अगर आप देखना चाहें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि टंग जो होंगे वो खुले हुए होंगे, थोड़ा ओपन होगा, ठीक है, हेड जो होंगे वो थोड़े चौड़े होते हैं। तो इस तरीके की आपकी कॉन्जेनाइटल हार्ट डिजीज वगैरह इस तरीके के आपको ये सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो कभी-कभी एग्जाम में इसके कैरेक्टर्स भी पूछे जाते हैं कि आप कैसे पता लगाओगे कि ये सिम्टम्स जो है वो आपके Down syndrome है। तो ये पर्टिकुलर चार सिम्टम्स आपको याद रखना है। पाम जो होगा वो आपका ब्रॉड होगा विद कैरेक्टरिस्टिक पाम क्रीज यहाँ पे पाया जाता है। Physical, psychomotor and mental development जो होता है वो यहाँ पे रिटार्ड होता है, यानी कि मेंटल डेवलपमेंट बच्चे का नहीं हो पाता है, ठीक है, और फिजिकल एक्टिविटी भी वो सही से नहीं कर पाता है। तो यहाँ पे आपको इसका कैरेक्टरिस्टिक याद रखना है और किस क्रोमोसोम नंबर की वजह से ये आपको डिसऑर्डर देखने को मिल रहा है ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यानी कि ये ट्राइसोमी के अंतर्गत आ जाएगा और टू एन प्लस वन वाली कंडीशन है। अब थोड़ा सा और अगर हम डिटेल में जाते हैं तो जो आपके न्यूमेरिकल क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी अगर हम इसको कह सकते हैं तो सम कॉमनली ऑब्जर्व्ड सिंड्रोम या disease due to numerical chromosomal aberration are described in the following section. The term यहाँ पे सिंड्रोम को यहाँ पे बताया भी गया है, जो भी मैं ऑलरेडी चर्चा कर रहा था। It generally refer to as a group of the symptoms which consistently occur together. कहने का मतलब है कि आप कह सकते हैं ना कि आपका ग्रुप ऑफ डिजीज कह लीजिए, ग्रुप ऑफ सिम्टम कह लीजिए, तब हम उसको क्या कहते हैं, सिंड्रोम कहते हैं। तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। और एक condition characterized by a set of associated symptom, a disease refer to abnormal physiological response to internal या एक्सटर्नल फैक्टर। यहीं पे ही आपका दोनों चीजों में डिफरेंस दिया गया है कि अगर आप डिजीज को कैसे क्लासीफाई करोगे तो डिजीज जो होता है वो आपकी एक एबनॉर्मल फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स है, समझ रहे हैं, वो आपके इंटरनल या एक्सटर्नल फैक्टर की वजह से हो सकता है। जैसे अगर आपको फीवर आया, किसी माइक्रोब्स में आपका इन्फेक्शन हुआ, तो आपको क्या हुआ, आपको फीवर आया। तो यही जो कहानी आपकी चलती है इसको हम डिजीज के अंतर्गत रखेंगे कि आप किसी चीजों से इन्फेक्ट हुए और उसके बाद आपकी बॉडी ने जो रिस्पॉन्स किया। लेकिन यहाँ पर जो आपका सिंड्रोम होता है उसमें क्या होता है कि आपके ग्रुप ऑफ द डिसऑर्डर्स कह सकते हैं, ग्रुप ऑफ द सिम्टम्स आपको आएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम Down syndrome की बात करते हैं तो इंसिडेंस जो है वो बहुत ही कम है। अगर 800 बच्चों अगर लाइव बर्थ हो रही है तो उसमें कहीं पर एक केस में हमको ये देखने को मिलता है। क्रोमोसोमल बेसिस पे जाते हैं तो ये हमारा जेनेटिक जेनेटिक कंडीशन की वजह से अराइज होता है। एक्स्ट्रा क्रोमोसोम मेरा क्रोमोसोम नंबर 21 होगा। रिपीटेड जो होता है वो थ्राइस के फॉर्म में रिपीट होता है, ट्राइसोमी ऑफ द 21 होता है, instead of showing up twice in a normal individual. कहने का मतलब है कि हमारे कंडीशन में क्या होता है, मान लो कोई क्रोमोसोम है तो वो डबल के फॉर्म में होगा, यही तो होता है, डिप्लॉइड फॉर्म में होगा। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि वो तीन बार रिपीट हो रहा है, यानी कि कितनी बार रिपीट हो रहा है, ट्राइस बार, थ्राइस बार आप कह सकते हैं। तो यानी कि जो कंडीशन हमारी बनी है ये हमारी ट्राइसोमी बनी है। नॉर्मल कंडीशन में ये दो बार रिपीट होता है। द कैरियोटाइप अगर आप इसका देखना चाहेंगे तो जो आप इसको रिप्रेजेंट करेंगे इसको आप 47 कह सकते हैं, या 47 एक्स एक्स प्लस 21 फीमेल्स या 47 एक्स वाई कंडीशन जो होती है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा।
ठीक है, तो यहाँ तक कहानी आपको समझ में आ गई होगी। बाकी इसके बाद अगर हम इसको थोड़ा सा और डिटेल की तरफ अगर हम जाते हैं तो ट्राइसोमी कंडीशन आई कहाँ से, अगर हम इसकी चर्चा करते हैं तो ट्राइसोमी कंडीशन जो आपकी कॉज होती है error in the process of cell division called non disjunction, यानी inability of the chromosome to separate at the time of the cell division, यानी कि जो आपकी सेल है वो डिवीजन के समय सही से सेपरेट नहीं हो पाई, जिसकी वजह से क्या हुआ, आधा अधूरा डिवीजन हुआ, समझ रहे हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल दो क्रोमोसोम आपस में ब्रेक होकर जब रिकॉम्बिनेशन उन्होंने किया तो उनको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होना था, लेकिन क्या हुआ कि कहीं पर थोड़ा सा पार्ट ज्यादा चला गया या कहीं पर थोड़ा पार्ट कम चला गया। तो इस पर्टिकुलर टर्मिनोलॉजी को हम क्या बोलते हैं, क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी बोलते हैं या एब्रिएशन बोलते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाएगा कि अगर इसके हमें कोई रीजन के बारे में बता दीजिए कि क्या इसका रीजन है, तो इसका जो सिंपल रीजन है कि जो आपकी सेल डिवाइड हुई तो उस समय वो सही से क्या हो पाई, वहां पे नॉन डिसजंक्शन हो गया, यानी कि वो inability of the chromosome to separate at the time of the cell division. इसके बाद the possibility of having Down syndrome baby in the family increases with the maternal age. It has been reported that more than 85% Down syndrome babies are born in mother over 35 year of the age at the time of the pregnancy. तो हालांकि ये एक, एक कह सकते हैं कि एक डेटा है जहां पे ये भी सजेस्ट करता है कि जो आपका Down syndrome बेबी होते हैं उनके मतलब उनकी कंडीशन मैटरनल एज के साथ जो होती है वो बढ़ती जाती है। ठीक है, जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है कि more than 85% Down syndrome babies are born in mothers over 35 year of the age. ठीक है, तो यानी कि आप कह सकते हैं कि जब 35 ईयर के बाद अगर फीमेल कंसीव करती हैं तो उनके में Down syndrome बेबी होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। तो कुल मिला के इस चार लाइन का जो यहाँ पे सेंटेंस दिया गया है उसका सारांश ये है। अब अगर हम आगे जाते हैं क्लिनिकल सिम्टम्स से मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पे बता दिया है, कुछ फीचर्स हैं Down syndrome के, फ्लैट फेस होगा, स्लैंटिंग आई होगा, स्मॉल माउथ होगा, प्रोट्रूडिंग टंग होगा, यानी कि जो आपका टंग होगा वो बाहर की तरफ निकला होगा, नोज फ्लैटेंड होगी, शॉर्ट नेक आपको देखने को मिलेगा, मतलब सारी चीजें जो होंगी वो छोटी होंगी, आर्म्स, लेग्स, ये सारी चीजें आपकी शॉर्ट होंगी। Single deep crease across the palm में आपको देखने को मिलेगा, आईक्यू लेवल बच्चे में कम होगा, स्टंट ग्रोथ होगा, ग्रोथ नहीं हो पाएगा, मस्कुलर हाइपोटोनिया कंडीशन होगी, अंडर डेवलप्ड गोनेट्स वगैरह जो आपके जेनेटिक ऑर्गन्स होते हैं वो भी क्या होंगे, फुली डेवलप नहीं हो पाएंगे। ठीक है, इसके अलावा जो Down syndrome के बच्चे होते हैं उनको सांस लेने में भी प्रॉब्लम होती है या हार्ट या हियरिंग प्रॉब्लम। तो कुल मिला के एक मल्टीपल कैरेक्टर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अब आप इसको डायग्नोसिस या ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं, तो अगर हम इस फैक्टर पे जाते हैं तो Down syndrome are usually diagnosed by extra chromosomal 21 in the karyotype. जब आप क्रोमोसोम का कैरियोटाइप कराएंगे तब आपको वहां पे ये देखने को मिल जाएगा। There is a no single standard treatment protocol for the Down syndrome. Treatment are tailored on specific set of condition presented by these individual. At early age, children with Down syndrome can benefit from Speech therapy, physiotherapy and talking nutritional supplement. तो इस तरीके की अगर ये कंडीशन आती है तो बहुत ज्यादा इसके क्योर अवेलेबल नहीं है, आपको उन्हीं के साथ जाना पड़ेगा। In early 1900 on an average Down syndromes used to live until age 9। Now with the advances in the diagnostic and treatment technology the age expectancy has increased कर दिया गया है 60 एंड इवन लॉन्गर। हालांकि देखा गया कि हालांकि जब ये बच्चे पैदा होते थे तो 9 साल या 10 साल की उम्र में उनकी डेथ हो जाती थी, बट अब जो हमारे पास टेक्नोलॉजी है या जो हम उनका क्योर कर सकते हैं तो लगभग ऐसा पाया गया है कि अब उनकी जो एज है वो बढ़ा दी गई है, बट फिर भी इसका कोई भी क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी का पर्टिकुलर Down syndrome का कोई भी ऐसा ट्रीटमेंट नहीं है कि आप इसको सुधार कर सकते हैं। बाकी अगर आप कैरियोटाइप कराते हैं तो यहाँ पे एक बहुत अच्छा फिगर यहाँ पे लगाया गया है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये आपका इंडिविजुअल है जिसको Down syndrome है और जो यहाँ पे डाउन, हालांकि ये क्लाइनफेल्टर अभी हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। तो पहला आपका ये Down syndrome का है। यहाँ पे आप बहुत सारे क्रोमोसोम नंबर आपके कितने हैं अगर आप देखना चाहें तो 22 23 क्रोमोसोम है। 23वां क्रोमोसोम जो होता है वो आपका सेक्स क्रोमोसोम होता है जो कि आपका एक्स और वाई है, ठीक है। 22 क्रोमोसोम तक आपके नॉर्मल कहानी चलती है और आपका जो क्रोमोसोम होता है वो डबल के फॉर्म में होता है, ठीक है। लेकिन जो आपका 21वां क्रोमोसोम है यहाँ पे आपको 1 2 3 यानी कि 3 फॉर्म मतलब 3 डिजिट में आपको देखने को मिल रहा है, यानी कि वो 3 बार आपका रिपीट हुआ है। तो ये जो कहानी आई है वो आपको इसी एबनॉर्मेलिटीज की वजह से आया है। बाकी यहाँ पे आपको फिगर लगा हुआ है, आप यहाँ से भी देख सकते हैं एक बच्चा है जहां पे आपको कॉन्जेनाइटल हार्ट डिजीज के चांसेस दिखेंगे, बिग एंड रिंकल टंग आपको देखने को मिलेगा, ब्रॉड फ्लैट फेस देखने को मिलेगा और इस तरीके से पाम सीज, ये दुनिया भर की जो यहाँ पे इसके सिम्टम्स हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये कहानी हो जाती है Down syndrome की। बाकी नेक्स्ट लेक्चर में हम क्लाइनफेल्टर, टर्नर, इस तरीके से 2-4 सिंड्रोम हमारे और हैं, उनको भी हम यहाँ पे समझते हुए आगे चलेंगे। तो पर्टिकुलर ये पर्टिकुलर वीडियो को अच्छे से देख लीजिएगा, Down syndrome आपको कहीं ना कहीं एग्जाम में जरूर मिलेगा। बाकी ये पर्टिकुलर वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन, ये सारी चीजें अच्छी लगी हो तो इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.